हेलो फ्रेंड्स वेलकम चू क्यूरियो फेक्टॉइड और आप सभी का एक नए गर्मागरम ग्यान भरे वीडियो में स्वागत है तो चलिए आज की वीडियो को बिना वख जाय करते हुए शुरू करते हैं और इस वीडियो का नाम है क्या बात है तो आपको कुछ इस तरह की फोटो दिखाए देगी अब आप सोच रहे होंगे यह कैसा तरीका एक गर्मी से राहत पाने का पर यह कोई गर्मी से राहत पाने का तरीका नहीं है कुछ लोग होते हैं जो खाली बैठे रहते और उनके दिमाग में खुराफाती आइडियास गूमते रहते हैं जिने कोई काम नहीं होता वैसे ही एक सक्स का नाम है डेविट हॉरविट्स उसके भी दिमाग से ये फ्रिज में मुंडा गुसाने वाला आइडिया इजात हुआ था 2009 में उसने अपनी फोटो खीची और ट्रमलन नाम के एक वेबसाइट में डाल दी और तब से 2018 तक ये ट्रेंड में चला जिसे देखो अपनी फोटो फ्रिज में गुसा कर खीच रहा है अपने मुंडे को फ्रिज में गुसा दिया फोटो खीच रहा है अब क्या बताओ इनके लिए तो सब्दी कमपड रहा है और ये जो नमबर है ना ये उसके फ्रोजन नूडल्स का और उसके फ्रिज के बार कोट के नमबर का कॉम्बिनेशन है बहुत दिमाग लगाया है नमबर टू फैरूसियो लेंबॉर्गनी स्पोर्ट्स कार की इत्यास में लेंबॉर्गनी का बहुत बड़ा दर्जा है और बहुत लोग के ड्रीम कार भी है लेंबॉर्गनी पर आप सभी को क्या ये पता है लेंबॉर्गनी के बनने के पीछे एक क्लच का कारण है हाँ आपने सही सुना एक clutch का कारण है क्योंकि Lamborghini के मालिक Ferrosio Lamborghini सबसे पहले एक tractor company के मालिक थे और वो एक sports car lover भी थे उन्होंने सबसे पहले खरीदी Ferrari 250 GT पर उन्हें उस car के clutch के साथ कुछ दिक्कते आ रही थी इसलिए उन्होंने सोचा कि showroom में जाके complaint लिखाए और जब वो complain करने गए तो showroom वालोंने उल्टा उन्हें ही कहना शुरू कर दिया और इसी insult ने उनके अंदर एक जुनून पैदा कर दिया एक sports car बनाने की और उन्होंने बनाई Lamborghini 350 GT जो Ferrari 250 GT से भी ज़्यादा ताकतवर है और उन्हें अपने Lamborghini के लोगों पर लगाया bull इनसानों की इथियास में सबसे बदनसीव आदमी है ये इस जैसा बेचारा और लाचार इनसान नाच तक पैदा हुआ है नासायद होगा वैसे तो ये एक Britain Army Officer था पर इसके साथ कुछ ऐसी चीज़े हुई जिसके वज़े से ये बन गया इनसानों में सबसे बदनसीव जब 1918 में इसे Belgium टांसफर कर दिया गया World War 1 के दोरान और एक दिन ये जब घुर सवारी कर रहा था इसके उपर अचानक से गिरती है बिजली और ये बहुत बुरी तरह से जखमी हो जाता है और इसके कमर की नीचे की बॉड़ी पूरी पैरलाइस हो जाती है फिर कुछ महीनों बाद ये एकदम सही भी हो जाता है फिर ये कैनाडा चला जाता है अपनी जिन्दगी नएतोर से सुरवात करने के लिए फिर 1924 में ठीक 6 साल बाद जब ये अपने घर के पास वाले तालाब में मचली पकड़ने जाता है इस पर वापिस गिरती है बिजली और इस बार भी ये बहुत बुरी तरह जखमी हुआ और इसकी राइट साइड वाली बॉड़ी पूरी पैरलाइस हो गई दो साल तक मौच से लड़ते लड़ते ये सही हो गया फिर वापिस ठीक 6 साल बाद 1930 पे जब ये पार्क में तेहल रहा था तब इस पर वापिस गिरती है बिजली और ये इस बार बहुत बुरी तरह जखमी हो जाता है दो साल तक मौच से ही लड़ता है पर ये जीत नहीं पाता और 1932 पे ये मारा जाता है इसका कफन केनडा में ही बनाया जाता है पर तीसरे घटना के ठीक 6 साल बाद 1936 पे इसके कफन पर वापिस बिजली गिरती है ये आज तक एक रहस जैसा बना हुआ है कि इस पर ही तीन बार क्यों चार बार क्यों बिजली गिरी और 6 साल बाद बाद ही क्यों बिजली गिरी इसका कारण किसी को नहीं पता क्या आप सभी इनको जानते हैं नहीं जानते कोई बात नहीं आप जान लीजिए जैसे थोड़ी दर पहले मैंने आप सभी को वाल्टर समर फोर्ट के बारे में बताया था जो दुनिया का सबसे बदनसीब आदमी है वैसे ही मिस्टर यामागुची दुनिया के सबसे खुश नसीब आदमी है तो चलिए जानते हैं यह खुश नसीब कैसे बने जैसे आप सभी को पता होगा कि हिरोशीमा और नाकासाकी में न्यूकलियर बॉम गिरे थे और उससे लाखो लोगों की जान गई थी और जब हिरोशीमा में न्यूकलियर बॉम गिरा था ये भी वहीं थे पर ये मरते मरते बच गए फिर ये घर पे चुकरनी बैठे ये अगले दी नाकासा की गए अपने जॉब के लिए काम के लिए इनका डेडिकेशन तो देखो आप सब फिर वहाँ पे भी नूकलियर बॉम गिरा और ये बाल बाल बच गए मौत को गले लगाते लगाते ये व ये कैंसर से मारे गए और वो कैंसर इने उनी नूकलियर बॉम्ब्स के वज़े से ही हुआ था नंबर फाइव तो दे मून एंड बैक ऑन फोर के बी ओफ मेमोरी आपके फोन या लैप्टॉप की रैम कितनी होंगी 2GB, 3GB, 4GB ये 12GB क्या आपको ये रैम कम लगती है तो आज म मैं आप सभी को एक ऐसी बात बताऊंगा जिसके बाद आप सभी कभी नहीं सोचेंगे कि आपके फोन या लैप्टॉप की रैम कम है 20 जुलाइ 1969 इंसानों के इत्यास में वो सुनेरा दिन जब इंसानों ने पहली बार चांद में कदम रखा था क्या आपको पता है नासा ने जिस सॉफ्ट्वेर और सेटप की हेल्ट से नील आमस्ट्रॉंग और बस को चांद में बेजा था उसकी रैम कितनी होगी मेमूरी कितनी होगी आप जानेंगे तो एकदम चौक जाएंगे उसकी रैम थी 4KB 4KB जो कि आज से सिर्फ 50 साल पहले की बात है पर आज सुनके ये लगता है कि ये नामुंकिन जैसा है अभी तो एक फोटो भी M20 में आती है है ना ये फैक्ट माइंड ब्लोइंग मानते हो की नी मानते हो आप सभी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो सब्सक्राइब करो पास वाले घंटे को बजाओ टंसे कमेंट करो फेवरेट पा है